Hello friends, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Rumana's kitchen. आज मैं आपके लिए ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जो आपने यूट्यूब पर पहली बार देखी होगी। जी हाँ फ्रेंड्स, ये यूट्यूब पर पहली बार है। मैं इंस्टेंटली आपको paneer butter masala बनाना बताऊंगी, वो भी सिर्फ पाँच से दस मिनटों में बन जाएगी और वो भी फ्रेंड्स रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट आने वाला है, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आने वाला है।
हम
टेस्ट में बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, वैसी ही बनने वाली है, लेकिन हम इंस्टेंटली बनाएंगे।
घर पर
पर मेहमान आ जाए या फिर आपको सडनली कहीं बाहर जाना है या तो फिर आप बैचलर हो, आपको खाना बनाना बिल्कुल भी नहीं आता, तो झटपट से मेरी रेसिपी ट्राई कीजिए पनीर butter masala. आइए तो रेसिपी स्टार्ट कर लेते हैं।
ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर कढ़ाई ले ली है और आप देख सकते हो फ्लेम चालू हो चुका है। और यहाँ पर मैंने दो सौ पचास ग्राम पनीर ले लिया है। पनीर को हम ऐसे ही प्लेस कर देंगे। और यहाँ पर प्याज ले लेनी है, दो प्याज। और यहाँ पर हमें क्या करना है फ्रेंड्स, ये तीन टमाटर डाल देंगे हम। और यहाँ पर चार से पाँच हमें रेड चिली डाल देनी है। और यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने लहसुन ले लिया है,
आठ से दस कली लहसुन की डाल देनी है।
और यहाँ पर मैंने फ्रेंड्स काजू ले लिए हैं। ये देखिए एक मुट्ठी के करीब काजू है, वो भी हमें इसमें डाल देने हैं। और अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, इसमें हम थोड़ा पानी ऐड कर देते हैं। बस पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना, थोड़ा ही डालना है। देख लीजिए, बस इतना पानी हमें डाल देना है। ये देखिए आप देख सकते हो हाफ हाफ ये टमाटर वगैरह सब पानी के अंदर आ चुके हैं। बस इतना ही पानी हमें डालना है और इसे ढक कर हमें पाँच से दस मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है फुल फ्लेम पर। आइए फ्रेंड्स हम चेक कर लेते हैं। देखिए पाँच से दस मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं इसकी स्किन सबकी निकल चुकी है। बस इतनी देर ही हमें पकाना है, सिर्फ पाँच से दस मिनट के लिए। अभी हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। इन सब चीज़ों को हमें निकाल लेना है। ये देखिए आप देख सकते हैं इसकी स्किन कैसी हो चुकी है, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों को हम निकाल लेंगे।
इन सारी चीज़ों को निकालने से अच्छा है मैं आपको एक और ट्रिक बता देती हूँ।
पनीर को हमें निकाल लेना है। देखिए सारा पानी निकाल लेंगे और देखिए, और ये देखिए कितना सॉफ्ट हो गया है। देखिए बहुत ही सॉफ्ट हो चुका है, आप देख सकते हो। देखिए बहुत ही सॉफ्ट।
और इन सब जो चीज़ें हैं उसे हम स्ट्रेन कर लेते हैं स्ट्रेनर में लेकर। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने स्ट्रेनर रख दिया है और हमें कुछ नहीं करना है। देखिए ये सब चीज़ों को स्ट्रेन कर लेना है। देखिए कितना इजी मेथड बताया ना मैंने आपको। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने जो जो भी पनीर के साथ बाफने के लिए डाला था, देखिए ये पूरा स्टीम हो चुका है, आप देख सकते हो। देखिए इसकी भी स्किन आराम से रिमूव हो रही है। ठीक है, बस हमें क्या करना है फ्रेंड्स, इन सारी चीज़ों को मिक्सी जार में डालकर इसकी प्यूरी बना लेनी है। यहाँ पर हम दो टेबलस्पून के करीब ऑयल डाल देते हैं। ये देखिए थोड़ा बटर भी ऐड कर देना है, क्योंकि हम झटपट वाली रेसिपी बना रहे हैं तो ये बटर में रेसिपी बहुत ही मस्त लगेगी और बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल फ्लेवर आने वाला है। थोड़ा हम जीरा डाल देंगे और यहाँ पर एक तेज का टुकड़ा डाल देना है और ये दो इलायची डाल देनी है। ये देखिए ये बहुत ही अच्छे से सिक चुका है। अब हमने जो प्यूरी बना के रखी है फ्रेंड्स वो हमें डाल देनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें जो थोड़ी प्यूरी बच गई थी इसमें थोड़ा पानी ऐड करके हमें ले लेना है और इसे हम मिक्स कर लेंगे। इसे हमें ढककर पाँच से दस मिनट के लिए बहुत ही अच्छी तरीके से पका लेना है स्लो फ्लेम पर। ये देखिए बीच बीच में हमें स्टर करते जाना है कि नीचे से चिपक तो नहीं गया फ्राई पैन में। देखिए बस थोड़ी देर और हमें पका लेना है ताकि इसका जो कच्चापन है वो बिल्कुल चला जाए। ये देखिए आप देख सकते हो इसमें थोड़ा थोड़ा तेल ऊपर दिखाई दे रहा है, इसका मतलब ये ये थोड़ी भुन चुकी है। इस पॉइंट पर हमें क्या करना है फ्रेंड, मसाले ऐड कर देने हैं। यहाँ पर मैंने नमक लिया है, स्वाद अनुसार नमक ले लेना है। यहाँ पर मैंने आधा टेबलस्पून के करीब नमक ले लिया है और वन टेबलस्पून मिर्ची ऐड कर दी है। और यहाँ पर पिंच ऑफ हल्दी पाउडर भी ले लेना है, इसका भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और ये है जीरा पाउडर, हाफ टेबलस्पून के करीब जीरा पाउडर ले लेना है। इसे हमें बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। ये देखिए इसका कलर देखिए कितना मस्त आया है। बस ये बहुत ही अच्छी तरीके से हमने मिक्स कर लिया है। और अब क्या करना है फ्रेंड्स, थोड़ी देर के लिए हमें ढक कर इसे छोड़ देना है पाँच मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर। तो ये मसाले हमने जो डाले हैं बहुत ही अच्छे इसके अंदर उसका फ्लेवर आ जाए, इसीलिए हमें ढककर पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है। आइए तो हम चेक कर लेते हैं, पाँच मिनट हो चुके हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, वाव, इसका कलर देखिए कितना मस्त आया है और तेल घी सब कुछ छूट चुका है फ्रेंड्स। बहुत ही अच्छी से ये ग्रेवी बहुत ही बढ़िया पक चुकी है। अब हमें क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ा क्रीम ले लिया है। आपके पास मलाई हो तो मलाई भी आप ले सकते हो।
बस थोड़ी हमें दो टेबलस्पून के करीब मैंने यहाँ पर क्रीम यूज़ कर लिया है। और फ्रेंड्स क्या करना है, यह है कसूरी मेथी, इसे बहुत ही अच्छे हाथों की मदद से क्रश कर लेना है और इसे डाल देना है। और एक और भी हम काम करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पर हम थोड़ा सा गरम मसाला भी ऐड कर देते हैं। देखिए वन टीस्पून के करीब गरम मसाला ऐड कर देना है। और ये देखिए पनीर, पनीर के मैंने ऐसे छोटे छोटे से पीसेस कर लिए हैं। पनीर देखिए हमारा अभी तक बहुत ही सॉफ्ट है। देखिए इसको हमें फ्राई करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, हम इंस्टेंटली बना रहे हैं इसीलिए हमें बिल्कुल फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। ऑलरेडी ये सॉफ्ट हो चुके हैं। और बस ये देखिए पनीर गया मसाले में। और देखिए इसे हमें मिक्स कर देना है। ये इतनी टेस्टी बनती है फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर ट्राई करना। एकदम इंस्टेंटली बन जाती है, कोई ताम झाम नहीं है। और ये रेसिपी आपने यूट्यूब पर देखी ही नहीं होगी। This is my creation. ये देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्सिंग हो चुकी है। और अब क्या करना है फ्रेंड्स, इसे थोड़ी देर के लिए ढक देना है। सिर्फ दो मिनट के लिए हमें इसे पका लेना है ताकि जो पनीर हमने डाला है उसका उसके अंदर भी बहुत ही बढ़िया टेस्ट आ जाए। ये देखिए फ्रेंड्स परफेक्टली कुक हो चुके हैं। देखिए ये भी एकदम सॉफ्ट हो चुके हैं। देखिए इसकी ग्रेवी देखिए आप कितनी ज़बरदस्त बनी है। देखिए।
सिंपल घर के मसालों के साथ, घर के इंग्रेडिएंट्स के साथ हमने ये रेसिपी बनाई है, लेकिन ये खाने में रेस्टोरेंट से भी बढ़िया लगती है फ्रेंड्स। जब ये इंस्टेंट पनीर की सब्जी बनाओगे तो रेस्टोरेंट जाना भूल जाओगे। देखिए मैं आपको डिश में लेकर दिखा रही हूँ, देख लीजिए ये बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी और यम्मी बनी है फ्रेंड्स। आपको ये देखकर ही अंदाज़ा आ रहा होगा कि ये कैसी बनी होगी फ्रेंड्स। ये रियल में बहुत अच्छी बनी थी और ये इंस्टेंटली बन जाती है, इसमें कोई तामझाम नहीं है। सिर्फ दस मिनटों में बनाया फटाफट से पनीर की ये नई रेसिपी। अगर आज की रेसिपी आपको थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो आप नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर आप मेरे सब्सक्राइबर हो तो फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर बेल आइकन पे क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा, ताकि मैं जो भी वीडियो पोस्ट करूं आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे।
और कीजिएगा। तो
दुआओं में याद रखना। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अस्सलामुअलैकुम।